आखिर बिहार की सभी पार्टियां Chirag Paswan को अपने पाले में क्यों लाना चाहती है, यह एक प्रश्न है। सभी पार्टियां और स-, सभी अलग-अलग दल के नेता अपने पार्टी में Chirag Paswan को निमंत्रण दे रहे हैं, मगर Chirag Paswan मोदी में ही अपना राम देख रहे हैं और वहीं अपनी राजनीतिक भविष्य को भी एक मुकाम देने में लगे हैं। मगर जो बात है कि Chirag Paswan को इतने पार्टी और इतने नेता क्यों चाह रहे हैं, इसकी वजह है पास, सबकी नज़र पासवान वोट बैंक पर सीधे तौर पर है। उनका मानना है सभी पार्टियों का कि Chirag Paswan के पास पाँच से छः प्रतिशत वोट ऐसा है जो न कभी हिला है और न कभी हिलेगा। कई विधानसभा चुनाव परिणामों को भी देखकर लगता है कि Chirag Paswan का पार्टी यानी लोच लोजपा, जिसके अध्यक्ष रामविलास पासवान हुआ करते थे, जिस पार्टी की नींव और बुनियाद रामविलास पासवान ने रखी, वह शुरू से ही उनकी पार्टी की वोट परसेंटेज एक स्थिर रही है। चाहे वह सीटें जीतें न जीतें यह एक अलग विषय है, मगर जो उनका वोट प्रतिशत रहा है वह एक ठहराव का रहा है। ना ही वह पूरी तरह से चुनाव जीतते हुए नजर आते हैं और ना ही वह चुनाव हारते हुए नजर आते हैं। वह किसी को कई सीटों पर कह सकते हैं कि हर विधानसभा में आठ से दस हजार वोट ऐसा है जो उनको आता ही आता है। इस बार विधानसभा में कई जगहों पर ज़्यादा आया है, उसका दो तीन कारण है। एक कारण यह है कि नीतीश कुमार से नाराज़गी के वजह से उनको वोट मिला। एक कारण यह भी है कि नीतीश लालू से नाराज़ जनता भी उनको वोट की, और एक जनता ऐसा है जो बीजेपी के खाते से भी उनको वोट मिला है। तो कुछ परसेंटेज वहां पर बढ़ी है। जो डेढ़ सौ से कम सीटों पर वह लड़े थे, सौ सीटों पर और लड़ते तो दस प्रतिशत के आसपास रहता, इसमें कोई शक नहीं था। मगर छह प्रतिशत वोट बैंक एक मुफ्त Chirag Paswan के पास है। यही एक सबसे बड़ी वजह है कि चाहे वह आरजेडी से तेजस्वी यादव हो या फिर कांग्रेस पार्टी हो या फिर bhumihar ब्राह्मण मंच के फ्रंट के नेता हों, चाहे वह सांसद अरुण कुमार दिल्ली जाकर मिले या फिर प्रोफेसर रामजतन सिन्हा कहते हुए नजर आए कि Chirag Paswan हमारे साथ आ जाएंगे तो तीन चार प्रतिशत वोट, दो तीन प्रतिशत वोट का तो हमें ऐसे ही जुड़ाव हो जाएगा। तो अब देखने और समझने वाली बात यह है कि जाति को आधार मानकर वोटिंग ऑफ परसेंटेज के लिए चिराग को ज़्यादा माना जा रहा है। वैसे तो कई नेता, कई पार्टियां आई और गई, मगर रामविलास पासवान का एक अपना राजनीतिक अस्तित्व है, बिहार की ही राजनीति में नहीं, देश की राजनीति में। वह इसलिए क्योंकि वह जिधर जाते हैं उधर सरकार बनती है, और कई लोगों का कहना है कि मौसम वैज्ञानिक भी हैं, इसलिए वह जिधर जाते हैं उधर सरकार बन जाती है, और जिधर सरकार बनने वाले रहती है उधर रामविलास पासवान चले जाते हैं। तो वह हवा देखकर काम करते हैं, यह भी एक आरोप है उनके ऊपर राजनीति करने के लिए। फिर बात आती है पूरी मूल्यांकन के बाद भी कि पासवान वोट, वह जो नहीं हिलता है, यही सबसे बड़ा कारण है कि कोई भी पार्टियां यह नहीं चाहती है कि हमारे पास कोई वोट परसेंटेज घटे और प्रत्येक जाति के कुछ न कुछ नेता रहें। यही कारण है कि Chirag Paswan उन सभी क्राइटेरिया में फिट बैठ रहे हैं। उन, उन पर कोई ऐसा भ्रष्टाचार का आरोप भी नहीं है सीधे तौर पर, और कोई ऐसा क्रिमिनल रिकॉर्ड भी Chirag Paswan के ऊपर नहीं है। उनकी बोलने की स्पष्टता भी एक नेता के रूप में स्थापित करती है और मोदी के तरफ होने से उनको एक खास मोदी का तबका और बीजेपी के एक खास वोट बैंक उन्हें अपना नेता मानती है। बिहार के भविष्य के नेता भी वह माने जाते हैं। कई लोगों का कहना है कि अगर बीजेपी से अलायंस करके अगर Chirag Paswan लड़ते तो ज़्यादा सीटें आती है एनडीए को, मगर यह देखने और समझने वाली बात यह है कि ये एक अनुमान है और भविष्यवाणी है, मगर फिलहाल जो अभी सभी पार्टियां चिराग को मनाने में लगी है उसका जड़ में है छः प्रतिशत वोट बैंक। अभी के लिए मैं चलता हूं। बिहार की तमाम राजनीतिक खबरों के साथ मैं आता रहूंगा, अभ्यर्थियों के मुद्दे के साथ भी मैं आऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर लीजिएगा, फेसबुक पेज को लाइक नहीं किए होंगे तो वह भी कर लीजिएगा, और ट्विटर और इंस्टाग्राम को भी जरा फॉलो कर लीजिएगा ताकि आप तक खबरें जाता रहे। मेरा नाम हुआ रविकांत और आप देख रहे होंगे jhakas bharat. धन्यवाद।